लालू प्रसाद के सारे दावे और राजनीतिक हुनर को अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं नीतीश कुमार हमेशा से चैलेंज करते रहे हैं। एक बार फिर से नीतीश कुमार और लालू प्रसाद एक साथ हैं। हालांकि इस कड़ी में तेजस्वी यादव की भूमिका है जो 2015 में भी रही थी, तब भी तेजस्वी यादव नीतीश कुमार की सरकार में उनके भतीजे की तरह थे और उनके उप मुख्यमंत्री थे। इस बार भी परिस्थितियां वही हैं, लेकिन बदले हुए हालात हैं। इस बदले हुए हालात में जहां एक तरफ नीतीश कुमार के लिए विकल्प की कमी हो गई है, वहीं दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि राजनीति में, सियासत में कोई भी लास्ट नहीं होता है और न ही कोई अस्थायी दोस्त और दुश्मन होता है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी लगातार इस बात से इनकार कर रही है, जैसे पहले नीतीश कुमार किया करते थे कि मिट्टी में मिल जाएंगे, भाजपा के साथ नहीं जाएंगे, तो दूसरी तरफ वो बार-बार ये बातें कह रहे हैं कि अब 2024 की लड़ाई वो नरेंद्र मोदी के विरुद्ध लड़ेंगे और भारतीय जनता पार्टी को 2024 में सत्ता से बाहर करेंगे। हालांकि इस दावे में थोड़ी सी नरमी आई है और ये नरमी तब से और ज़्यादा चर्चा में हुई है जब वो राज्यपाल से मिलने गए थे और उनके पीछे पीछे सुशील मोदी गए थे। उसके बाद से सुशील मोदी की भी भावभंगिमा बदली हुई है और अंततः ये बातें कही जा रही है कि कहीं नीतीश कुमार और सुशील मोदी में फिर से भीतर ही भीतर दोस्ती तो नहीं हो गई है। अगर ये दोस्ती हो गई है, अगर दोनों एक पटरी पर चलना शुरू कर चुके हैं, तो ये मान के चलिए कि तेजस्वी यादव का खेल समाप्त हो जाएगा और लालू भी नहीं रोक पाएंगे, जैसे 2017 में नहीं रोक पाए थे। आपको बता दें कि सुशील मोदी ने शिक्षा विभाग की बर्बादी को लेकर के लालू प्रसाद और उनके पूरी टीम को जिम्मेवार ठहराया। उन्होंने कहा है कि जिस तरह के व्यक्ति को मंत्री बनाया गया है वो शुरू से ही शिक्षा को छोड़ करके बाकी सारी बातें कर रहा है। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री इस ऐसे लोगों को कैसे टॉलरेट करेंगे। लालू प्रसाद के एक बड़बोले विधायक का मंत्री बनना ही काफ़ी था, ऊपर से मुख्यमंत्री ने कोढ़ में खाज की तरह एक बदजुबान अफसर को इस विभाग का प्रधान सचिव बना दिया। आप समझ सकते हैं कि इन सारी बातों को लेकर के सुशील मोदी ने कहा है कि जिस तरह से तेजस्वी यादव ने मंत्रिमंडल के गठन में ध्यान नहीं रखा कि कौन किस तरह का व्यक्ति है, किसकी क्या रही है ट्रैक रिकॉर्ड, इन सारी बातों को भूल करके जिस तरह से उन्होंने अपने बदजुबान और अनार्स अनसंट बोलने वाले विधायक को मंत्री बना दिया, तो वहीं नीतीश कुमार ने भी एक बड़ी गलती कर दी और अपने नवरत्नों में से एक जो सबसे ज़्यादा गालीबाज हैं उनको उस विभाग का प्रभार दे दिया, सचिव बना दिया। उसके बाद से खेल शुरू हो गया है और अब शिक्षा तो ऐसे ही Bihar में बर्बाद है और ज़्यादा बर्बादी के कगार पर पहुंचाने वाले ये लालू प्रसाद और नीतीश कुमार के फैसले हैं।
आगे उन्होंने कहा है कि जिस तरह से प्रधान सचिव की लड़ाई में दोनों स्तरों पर जो फरमान जारी किए जा रहे हैं वो कहीं ना कहीं इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि सब कुछ ठीक नहीं है। इससे पहले भी आपको बता दें कि नीतीश कुमार को लेकर के और उनके जो अधिकारी हैं, नवरत्न हैं, उनको लेकर के सवाल खड़े होते रहे हैं और सुशील मोदी से बेहतर इस बात को कौन जान सकता है। आपको बता दें कि सुशील मोदी ने इन सारी बातों को रखते हुए नीतीश कुमार को इन सब से बाहर निकलने या कोई फैसला लेने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि प्रधान सचिव की जुबान ही इस महकमे का कानून है। नीचे के अधिकारी सस्पेंड की धमकी दे, देते हैं और पैंट गीला करने जैसी बातें करते हैं। इसके साथ साथ उन्होंने स्पष्ट तरीके से ये बात बता दिया है कि जो चीज़ें सामने आ रही है वो कहीं ना कहीं अनियमितता की तरफ इशारा कर रही हैं। राज्य के सभी विश्वविद्यालय में सत्र अनियमित है, ये बातें कौन नहीं जानता है। स्नातक स्तर पर हजारों सीटें खाली रह जाएंगी, छात्र यहाँ दाखिला नहीं लेना चाहते हैं और विश्वविद्यालय में शिक्षकों के 40 फीसद पद खाली हैं। उसके बावजूद इन दोनों का इस तरह से एक दूसरे के सामने खड़ा होना, अड़ना और विभाग का कार्य रुकना कहीं ना कहीं इशारा कर रहा है कि सब कुछ ठीक नहीं है। इससे पहले भी आपको बता दें कि नीतीश कुमार के फैसले और नीतीश कुमार के जो नवरत्न हैं उनके चलते नीतीश कुमार के ही पार्टी के जो नीतीश कोटे में सरकार में मंत्री हैं मदन सहनी, पहले भी विद्रोह कर चुके हैं। बात रामसूरत राय की की जाए, सुधाकर सिंह की की जाए और खुद तेजस्वी यादव भी नीतीश कुमार के इन अधिकारियों से परेशान हैं। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि जहां एक तरफ तेजस्वी यादव भी अपने कई विभागों में अधिकारियों के कारण परेशान हैं, तेजस्वी यादव ने फैसला सुना करके जब वो विदेश चले गए ट्रांसफ़र पोस्टिंग का, तो उसे भी निरस्त किया गया और उस पर भी जांच बैठा दी गई। इसका सीधा मतलब है कि खेल बड़ा चल रहा है और नीतीश कुमार किसी भी तरह का समझौता नहीं करेंगे। उतना ही नहीं, सुशील मोदी ने जिस तरह से नीतीश कुमार को सलाह दिया है, मशवरा कर रहे हैं, वो साफ बताता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि भीतर ही भीतर दोनों के बीच में दोस्ती हो गई है और ये दोस्ती आगे बहुत बड़ा खेल करने वाली है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, खबरें लगातार जारी है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।